आज ट्रिगोनमेट्री का दसमा वीडियो है इसमें आपको टोटल क्यूशंस जितना भी मिलेगा हलाकि क्यूशंस नबर 182-83 के असपास यानि कि 20-25 क्यूशंस के असपास आपका सीजल मेंस का लगातार दिया गया है हलाकि क्यूशंस में कोई भी दम नहीं है आपको बेसिक कंसेप्ट पता होता है लेकिन इसका दोनों तरीका हम बताएंगे आप कैसे बनाते हैं वीडियो पहुँच करके खुद पहरे टेस्ट किजिए उसके बाद ही वीडियो को देखिए हलाकि कोई भी क्यूशंस में कोई भी डॉट नहीं रहना चाहिए कॉमेट्स जरूर किजिए हर एक वीडियो में आप वीडियो देखने के बाद नीचे कॉमेंट्स वक्स में कॉमेंट्स जरूर करें इससे हमें motivate मिलता है और उससे और भी हम ज़्यादा बेहतर वीडियो बना पते हैं तो देखिए जैसे यह वाला तुसंस का सबसे पहला तरह आपको बता रहे हैं method first बता रहे हैं हम value putting से value putting में 0 degree, 30 degree, 45 degree, 70 degree का यूज या 90 degree का यूज कब करते हैं यहां पर पता होना चाहिए यणि कि ऐसा value रखना है जिसके रखने पर खोटा value रखेंगे तभी आपका जादा बेटर रहेगा तो खिटा के जागा पर सबसे पहले पर आपका चांस बहुत कम हो जाता है एंसर आने की और उसमें यहां पर जैसे साइन जीरो हो जाता है कॉस्ट नभे पर जीरो हो जाता है तो थोड़ा सा दिक्कट लग सकता है इसलिए जीरो के छोड़कर यानि कि नेक्स्ट आगे बाढ़ते हैं तो तीशा होता है तो कितना हो जाएगा कॉस्क्ट कि टूठीट तो को टूठीटा कि नहीं पर तो ऑन एक कॉस्ष ते टेटा हुआ पास त्यू्स रिखिता हो गिया है स्था ग्राल में 해ं आप अभ यहां पर से देखिए कॉस साथ का भेलू कितना होता है 1य2 उसका क्या है होल क्यूँ पलस ठीरी और कॉस सिक्स्ति का बंफ़ चु वटा येहां देखिए कॉस सिको थर्टी डिग्री, तो कॉस स्थर्टी, उसका है तो साइन 30 का भाल होता है 1 by 2, साइन 30 से एक बटा 2 होता है, तो एक बटा 2 पे पावर 6, अब नेक्स स्टेप देखिए, यहां पर एक बटा जो लिखा गया है एक बटा 2 का Q, तो एक का Q 1 और 2 का Q 8, फिर पलस, उसके बाल 3 गुना एक बटा 2, तो यह कितना हो गया, तीन बटा 2, अब देखिए, यह रूट 3 पर पावर 6, बटा 2 पर पावर 6 होगा, तो रूट 3 पर पावर 6 कितना होगा, तो रूट हटाएं, यहां हम रख करके आपको समझाते हैं समझने के लिए, रूट बहले हटाते हैं, तो पावर 1 पावर 2 होता है, और इस पर पावर 6 है, फिर प कितना हो गया 27 यहां पर रेखेंगा 27 वाई 2 पर ची कितना 64 और माइनस है तो माइनस एक बटा 2 पर 6 है मतलब यहां पर पर च्वच च्व सकते हैं सिर्फ और आपको सिंप्लिफिकेशन करना है तो क्या करते हैं हर को समान करते हैं यहां 8 करें 4 वाट आठ और एक वाट आठ यानिको ऊपर में आपका कितना हो गया तेरा बटा आठ हो गिया और नीचे में देखिए ये आपका 27 बटा 64 में से 1 बटा 64 घटाएगे तो 26 बटा कितना होगा 64 होगा अब इस एक अश्टे पार अबर जो हम करें इस प्रकार से कि 13 बटा 8 गुना 64 बटा 26 हो जाएगा और ये तेरा एकम तेरा तेरा दूनी 26 और ये आठे कम आठ अठे अठी चौशर और ये दो चोके आठ डैट मिस आपके प्रस्न कैंसर हो रहा है चार और चार आपका C-number of sense दिया गया तो इस प्रकार से होग recoil method first अब देखें इसे मिठा कर हम method second बता रहा है method second जिससे basic method बोलते है तो अब बताने जा रहा है method second भ्यान से दखिए इसे मिठा कर हम बता है आपको क्योंकि उसमें आपको दो-तीन फर्मूला लिखेंगे पहले फर्मूला आना चाहिए फर्मूला हम पहले हैं लिख देंगे ताकि ज्यादा टैम वीडियो में ना लगे देखिए इसका बेसिक अप्रोच क्या होता है जो मतलब जो कियुसस पुछा गया था थारा फ़री दोहजर अठार का तो भालू पूटिंग से ठीटा बरबर 30 दिगरी रखकर तो हमने आपको बता दिया कि अंसर चार आएगा लेकिन किन ही को अगर जो डॉट है उसमें कि बे बेसिक भी आना जरूरी है तो बेसिक के लिए आपको यह जो concept लिखे यह सारा आपको कंफस्त याद रखना है हलाकि अगर जो याद नहीं है फिर भी हम अपने वीडियो के माध्यम से जो यहां पर लिखा गया है यह तो कुछ अस्पेशल जब हम सरोसन दे रहें तो हमें त जो comments करेंगे तब और ज्यादा भी जाने लगेगा तब हम आपका basic वाला वीडियो जरूर बना कर देंगे लेकिन यहां पर आपको यह direct याद ही रखना है जैसे sin square theta प्लस कौसा square theta बरबर एकाद रखते हैं कौसे का square theta माइनस quarter square theta बरबर एक होता है उसी प्रकार से से का square theta मा यहां यूज करेंगे जैसे देखिए यहां पर सबसे पहले उपर में कौस क्यूट 2 theta प्लस 3 कौस 2 theta तो कौस 2 theta यहां भी है यहां भी कौस 2 theta है तो सबसे पहले कौस 2 theta को हम अगर जो common ले लेते हैं कौस 2 theta कों common ले लेते हैं तो यहां पर कौस Q2 theta है मतलब कौस 2 theta 3 तीन वार है घुना में तो एक बार कौमन होगी यहां पर बचे यहां बचेगा और पलस ये तो common हो गिया मतलब 3 बचल यहां परसिल बटा नीचे में जो भी यह लिखा गया है cos 6 theta minus sin 6 theta तो इसका जो यहां पर हमने formula लिखा है direct इसका use के लिए यह आप तो भ्यान रखना है cos 2 theta into 1 minus cos square theta into sin square theta गुनाम आगे पिछे लिख सकते हैं 1 minus sin square theta into cos square theta भी और cos 2 theta के लिएगा पर हम यह भी लिख सकते हैं cos square theta minus sin square theta तो direct हम यह वाला भर्यून लिख रहा है यहां पर देखिए कितना हो जाएगा that means cos 2 theta into 1 minus 2 1 minus कितना है 1 minus cos square theta sin square theta या 1 minus sin square theta cos square theta आप जैसे चाहे लिख सकते हैं यह दोनों को गोनाम आगे पिक्षम लिख सकते हैं 1 minus cos square theta sin square theta भी लिख सकते थे अब देखिए यह cos 2 theta से cos 2 theta cancel हो गया उपर में आपका बचा cos square 2 theta plus 3 तो cos 2 theta का भालू होता है cos square theta minus sin square theta तो इसका फिर square करते हैं that means कहने का मतलब दोनों तरफ square करते हैं तो इसका मतलब इस परकार से square करते हैं तो क्या हो जाता है cos square का square तो cos 4 हो जाता है फिर sin square का square तो sin 4 हो जाता है और minus 2 sin square theta cos square theta होता है और इसका भी रूज़ कर देते हैं cos 4 theta sin 4 theta कर देगा पर 1 minus 2 sin square theta cos square theta और पहले से minus 2 sin square theta cos square theta था तो कितना हो जाता है 1 minus 4 sin square theta cos square theta तो यहां पर देखिए डायेक्ट हम इसके देगा पर लिखेंगे यह वला भैलू यानि कि क्या है तो cos square theta तो cos square theta पर लिखेंगे 1 minus जो लिखा गया है 1 minus 4 कितना है sin square theta 1 minus 4 sin square theta into cos square theta और पलस 3 बटा नीचे में देखिए 1 minus यह जो लिखा गया है इसे ऐसे ही काया देखिए इसमें कुछ भी नहीं करना है क्योंकि यह तो break हो गया है तो 1 minus कितना है sin square theta into cos square theta अब देखिए next step क्या करना है आपको यहां पर यह पलस यह है और यह पलस 3 है तो कितना हो जाएगा पलस 4 हो जाएगा that means कहने का मतला 4 minus यह आपका 4 sin square theta into cos square theta और नीचे में और रेड़ी पाहले से लिए 1 minus sin square theta into cos square theta तो आप देखिए उपर से आपका 4 common है तो 4 common ले लेते हैं तो हो जाएगा यहां पर 4 common लेना मतलब भाग देना तो 4 common ले रहे हैं तो इसमें 4 से 4 में भाग देंगे तो एक हो जाएगा और चार यहां से common ले रहे हैं जिसमें चार से भाग देंगे तो आपको सिर्फ sin square theta और cos square theta बचेगा और नीचे में आपका ये वाला दिया गया है तो ये लिखेंगे 1 minus sin square theta into cos square theta तो ये वाला term आपका रिस्तरकार से cancel हो जाता है तो सिर्फ आपका कितना बचा? चार यही चार आपको प्रेशन का एंसर है जो आपको सिर्फ नवर कितना है सी इसमें भी आपको कहीं पर भी dot है हलाकि dot तो इसे में होगा कि ये सारा value कैसे होता है तो इसे भी हम थोड़ा explain कर देते हैं अब इसे हम थोड़ा मिटा रहे हैं तो देखिए कौन वाला value कैसे आया जैसे ये तो आपको नहीं अगर जो आता है तो सबसे पहले यहां से आना चाहिए cos 2 theta का value cos square 2 theta का value यह कैसे हुआ जो बता रहेते हैं देखिए यहां से क्या कर रहे हैं हम यहां पर देखिए थोड़ा सा explain कर देते हैं से मिटाकर ताकि यह सारा आपको concept याद रखना है यहां पर हम क्याट्या यूज कर रहे हैं सबसे पहले यह वाला formula आपको पता होना चाहिए कि a square plus b a square बरबर क्या होता है a plus b का whole square minus 2ab इसका direct यूज करेंगे तो यह बाला format direct आजाएगा तो पहले हम इसे ही बता देते हैं उसके बाद यह सारा बताएगे तो देखिए सबसे पहले इसे बता रहे हैं यहां से देखिए जो उपर में लिखा गया है कि यह कैसे आ यह बता देते हैं आपको क्योंकि बहुत ही important है इसे बताने के बाद हम आगे बढ़ते हैं next question score तो यह LHS में आपका जो लिखा गया है क्या cos 6 theta minus sin 6 theta तो इसे हम लिख सकते हैं cos q theta या cos square theta लिख देते हैं cos square theta का q और minus sin square theta का q that means अब आपका format बन गया यह q minus b q का इसका format बन गया तो क्या होता है a minus b a minus b कहने का मतलब cos square theta minus sin square theta और उसके बाद क्या है bracket में a minus b का whole square है यानि कि कहने का मतलब cos square theta cos square theta minus sin square theta का whole square है फिर क्या है plus 3ab that means कहने का मतलब plus 3ab यानि कि 3 cos square theta sin square theta तो यहां दिक रहा है साइना स्कॉार। धिता इसके बाद धर कोश्टूर। ये यहां पर हो गया इसके बाद स्कॉार। धिता मैश्ट साइना स्कॉर। का वहलू ही होता है पूर मुद्ध क्छी काOP थृत्ता थ és couldn't घृता इस वो दाना देखे यह इस वाड़ माने पुरीPU breaker स्क्वार में ब्रेक करेंगी तो कॉस स्क्वार ठीटा माइनस साइन स्क्वार ठीटा का होल स्क्वार यानि कि सफ ऊसस्वार्ड थेटा का स्क्वार्ड यहनिक्युक्त ôngबें आसाइन wraps त्विट्डॉ HA दूbung को सायने स्क्वार्ड थीता इंटो को सायने स्क्वार्ड थीता और पहली नमंति को स्क्रिट цен अब देखें यहांपर 2 topic Tul mane सब्सक्राइब तो एक बचेगा आपका यानि कि नेक्स्ट अस्टेप में इस सरकार से लिख सकते हैं कॉस्ट टू ठीटा बरबार कॉस्ट फोर ठीटा पलस साइन फोर ठीटा और ये बाला भलू इसे कल्कुलेशन करेंगा तो एक बचेगा तो एक आपका हो जाएगा साइन फोर ठीटा का भलू हम यहां डायरेक्ट लिखे थे तो यह बाला भलू आपको कहां साइगा तो यहां साइगा देखिए अब यह बता रहे हैं आपको डायरेक्टिव करना है यह मतलब कॉस्ट फोर ठीटा और पलस साइन फोर ठीटा यह जो लिखे हैं तो क्या हो जा कि या वहता है यह यह आपका है 1-2 sin square theta into cos square theta इस फरकार से भी लिख सकते हैं तो डारेक्ट हम यह बला भैलू लिखे थे एक जगह आपको पता होना चाहिए cos 4 theta plus sin 4 theta के जगह पर हम लिख सकते हैं यह बला भैलू तो यह डारेक्ट नहां पर लिखेंगे तो देखें क्या हो जाएगा यह लिख र 1 cos square theta into sin square theta तो देखें ध्यान से यानि कि minus 2 plus 1 कितना होता है minus 1 यानि कि कहने का मतलब बोल सकते हैं cos 2 theta यह तो एक जगह लिख रहा है अगर जो नहीं दिख रहा है हलाकि इतना तक तो दिखना चाहिए cos 2 theta और minus 2 plus 1 तो minus 1 minus sin square theta into cos square theta या हम ऐसे लिख बोल सकते हैं 1 minus cos square theta into sin square theta तो यह बला भेलो आया ना यही RHS है यानि कि यह आपको ध्यान रखना है identity की तरह तो हमने एक आपको बताया और यह तो दूसरा इसी में हो गया उसी प्रकास से बहुत सारा important है अगर यहां पर पलस बाला रहेगा जैसे यहां पर पलस लेने तरह क्या होता तो सारा जो होता है basic में आपको clear करा देंगे लेकिन उसके लिए जादा व्यू जाने लगेगा मेरी चैनल पर कोई भी वीडियो अपलोड करेंगे तभी हम वह सारे basics बताएंगे आप इहां पर इस तरह से इल्ट्रो देख सकते हैं किस तरह से हमने बताया हुआ है तो यह सारे आपको ध्यान रखना है हम क्यूसस में रह लग ता मुक्त है क्या होता है तो इस परकार से । लिख सकते हैं, 2 cos square theta minus 1 तिस्रा के बाद चोठा आप लिख रहा हूँ यहाँ पर cos 2 theta का होता है 1 minus 2 sin square theta चोठा क्या होता है? cos 2 theta बरबर होता है 1 minus 10 square theta बाटा 1 plus 10 square theta इतना हो गया यह अपको ध्यार लखना है इसके बाद जैसे इहाँ पर cos 2 theta अब एक बाराया था cos 2 theta का asquire, यानिकी cos square 2 theta वो भी आपको निकाल कर बता देते हैं, देखे, cos 2 theta का एक भहलो हमें पर क्या लिया थे, जो बता रहे है, cos 2 theta का एक भहलो हमें हाँ पर यूज किये थे, cos square theta minus sin square theta, अब क्या किया थे हम? इसका I squared किया थे मतलत दोनों तरफ I squared कर देते हैं इस प्रकार से और यहां होटाता है तो अब भी फोड़े दिर पाहल यहां भी लिखे थे A-B का होल स्क्वाइर A-Square A-Square plus B-Square minus 2 A-B तो यहां पर वही उज़ करेंगे यानिकि यह कितना हो गया तो यह तो आपको हो गया cos square 2 theta यानिकि अब इधर यह minus B का होल स्क्वाइर में ब्रेक करेंगी यहां पर भी दिख रहा है cos square theta plus sin 4 theta के जगा पर 1-4 cos square theta into sin square theta या इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1-1 माइनस गोना में आके पिछे यानि कि फोल sin square theta into cos square theta इसमें कोई भी dot नहीं है यानि कि cos square 2 theta का ये भैलू हो गया तो इस परकास से ये वाला concept हम यहां पर use किये थे Qs में जो यहां पर आपको बता दिये अब जितना भी लिखा गया था सारा हमने बता लिया कि कौन कैसे क्यों कीज हुआ तो इतना basic वाला वीडियो में हम बताते हैं लेकिन यहां पर Qs solution कर रहे हैं तो अब की बार से हम इतना वीडियो से किसी भी Qs में नहीं करेंगे जो Qs बनाना है Qs का sort of approach जानिए आप थोड़ा सा basic जान लिए हलाकि sort of approach से ही Qs को solve करना है लेकिन basic आना चाहिए कभी कभी sort नहीं आता है तो basic से ही Qs को बनाते हैं और ज्यादा उसमें भी समय नहीं लगता है और जो practice की होई रहते हैं ज्यादा तब तो देखें इसके आपको Qs number 189 इसके बाद बता रहे हैं आपको Qs number 169 Qs number 169 यह पुछा गए हैं आपका CC serial tier 2, serial means 182 2018, 18 February 2018 का, पिस्वला किस्वस भी था आपका 18 February 2018 का तो देखें इसका भी आपको इसमें आपको क्या क्या पता होना चाहिए जो हैं बता देते हैं सेक स्क्वार्ट थिटा माइनस टैन स्क्वार्ट थिटा का भलू एक होता है जो आपको पता होना चाहिए यहां पर से हम अगर जो सेक स्क्वार्ट थिटा और पलस बन इधर आएगा तो माइनस बन माइनस टै सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो याद रखना होगा तो यह वाला मेन फॉर्मेट होता है इसी से बहुत सारा निकलता है अगर जो हम इसे करें कि से सब्सक्राइब तो यहां पर यह वाला इमिज करें तो देखिए यहां पर और यह फर्मूला तो आपको पता यहां पिछला बार में भी पता होगा जैसे पिछला की उससे सब्सक्राइब तो यहां पर आपको चारों फर्मूला हम लिख दिये थे में फर्मूला को सब्सक्राइब होता है पिछला ही कि उससमें बताएं तो यहां देखिए सेख 2 ठीटा को लिखें एक बटा कोस्ट 2 ठीटा पहले और पलस 1 को लिख देते हैं 1y1 और यह अस्मॉल ब्रेकेट के अंदर है इसके बार इधर आपका है 1y2 और यह आपका कितना है तो कोट को लिखें है कोस्ट 2 ठीटा और यह आपका है को लिखें है साइन ठीटा बटा कोस्ट ठीटा नेक्स्ट अस्टेप दिहां से देखिए यहां पर क्या करना है यह जो लिखा विया है इसे थोड़ा सोल्ड करेंगी यानि कि कि आपका ऐसे ने हंपर हो जाएगा को जिटा और वन का ऐस दीटा हो जाएगा और यहां पर 1 इंटुब 1 तो 1 पलस कॉस्ट 2 ठीटा होगा और यह फर्मूलाव भी पता होनाँ चाहिए बाद पलस कॉस्ट 2 ठीटा क्या होता है 2 cos2 theta होता है और अगर जो 1- cos2 ठीटा रहे तो यह क्या होता है 2 sin2 theta होता है यह जो हम यहाँ पर लिखे हैं यह भी बहुत-बहुत important Quses में काम आता है जो भी Quses high level का होता है उसमें यह वाला approach यूज होता है तब यह formula डारेक्ट यूज होगा तो यह जो हम अभी नया लिखे है यह वाला ध्यां रखना है और पिछला वाले क्यूस में पूरा डिटेल से बताए है तो यह आपको ध्यां रखना है यहां पर यूज करेंगे अभी इसके बाद देखिए यह लिखा गया है आपका 10 ध्यां और यहां पर 1 by 2 यहां ध्यां से देखिए यह लिखा गया है LCM sin theta into cos theta या cos theta into sin theta लिख सकते हैं इस परकार से cross multiplication करेंगे तो cos गुना cos यहना क्या हो जागा cos square theta minus sin faiside sin square theta अब cos square theta minus sin square theta कभलो क्या होता है cos 2 theta तो अब पहीं यह लिखा गया है देखिए 1 plus cos 2 theta क्या होता है 2 cos square theta यहां पर लिखेंगे 2 cos square theta बटा, क्या है cos 2 theta और गुना यह आपका 10 theta है, यह आपका square bracket में है, और यह है 1 by 2 into cos square theta माने sin square theta, देखें, देखें है cos 2 theta होता है, जो लिखें है cos 2 theta, बटा, क्या है sin theta into cos theta, इस परकार से, अब last step देखें, इस परकार से time को हम sin, बटा, cos लिख सकते हैं, last step हम करना है, यहाँ पर देखें, 2 cos square theta, बटा, cos 2 theta, into time theta को लिख देते हैं, sin theta, बटा, cos theta, और यह आपका 1 by 2 है, into cos 2 theta, क्या है, sin theta, into cos theta, अब देखें, 2 से 2 पहले कहीं सीर हो जागा, cos 2 theta से cos 2 theta कहीं सीर हो जागा, sin theta से sin theta cancel हो जागा, cos theta, cos theta, तो नीचे में cos square theta, उपर में भी cos square theta cancel हो गया, सारा data उपर और बीचे cancel हो गया, तो बचा आपका क्या, एक बटाएं, कहने का मतलब, एक इस प्रसंद का answer है, और एक आपका options नमबर कितना दिख रहा है, बील नमबर options, इसके बाद देखी, क्यूसस नमबर 160, एक सो साथ नमबर, क्यूसस नमबर देखिए, 160, एक सो साथ नमबर क्यूसस आपका पुचा गेड़ा है, 9 मार्च 2018 को, सभी क्यूसस, से सीजिल, टियर टू, सीजिल मेंस का क्यूसस है, आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही हम बता चुके है, तो देखें, इस क्यूसस का भी आपको सबसे वेश्ट तरूसन दे रहे हैं, क्यूसस लिखा है, साइन एंटू कॉस भी, पलस कॉस एंटू साइन भी, इस परकार से, साइन एंटू कॉस भी होता है, साइन एंटू कॉस भी, पलस कॉस एंटू साइन भी, यह आपको याद रखना है, अगर जो यहां पर माइनस रहता है, तो यहां भी माइनस होता है, लेकिन कॉस में क्या ह से पर मैनस रहता है पर इसमें पलस होता है ये आपको ध्यान रखना और बहुत ज्यादा विडियो बनाएंगे और उसमें उसका एक एकजांपल भी देते जाएंगे कि इस फॉर्मूला पर ये क्यूसंस मतलब ले टेस्ट पूछा गया है तो भ्यूम जबे बहुत काम आता है इस करांज से हम ज़्यादा basic video नहीं बनाते हैं और आपका ये solution ही कराते जा रहे हैं तो देखिए किसका solution दे रहे हैं ये इसे हम अलग-अलग कर सकते हैं 1802 और minus b minus c बटा दो इस परकार से तो देखिए इन्य एक्सटेप हम यहाँ पर लिखते हैं ये जो लिखा गया है sin a बटा दो और ये sin जो भी लिखा है 1802 पहले इसे लिख देते हैं और minus, लेंगे तो b plus c हो जाएगा ना और इतना बटा दो इस परकार से हम लिख सकते हैं इसे इसके बाद यहाँ पलस जो भी लिखा गया है इसे वो इसे ही रह गये देते हैं कौस c बटा दो और लिखा गया है sin b plus c बटा दो इसके बाद भ्यान से देखिए next step क्या करना है आपको यह 180 c बटा दो कहने का मतलब कितना हो गया यह आपका 90 गया है sin 90 minus theta the cost theta होता है यह भी आपको यहाँ बाद पता होना चाहिए कि sin 90 degree minus theta क्या होता है तो część दीटा करने गापर यहाँ पर b plus c बटा 2 है अब देखिए यह क्या हो गया to sin e बटा 2 into sin 90 minus इतना यानि की कॉस में हो जाएगा आपका B पलस C बटा 2 और इधर जो भी पहले से हैं वो लिखे में कितना लिखा गया है तो कॉस ए बटा 2 इंके इंटिया इंतु साइट बी पलस छी बटा 2 आप देखिये यहां पर साइख चुंड षी इस्तुक पर्मेटा आपका बन रहा इने स्कंड पलस जे है आद रहा है अपको पलस पर यह सक्टा युज़ करना हो अब इसे जोड़ेंगे आप तो क्या हो जाएगा, तो साइंग नाईटी अपॉन टू हो जाएगा, यानिकि ए पलस एपलस स क्याएगा, आपको फुटि फाईप बारे में टैंसल हो जाएगा, यानिकि साइंग इतना हो गया, प error45 उप वर्टपन से जानते हैं, तो इस परकार से इस परस्ट को इजी वे में बना दी लेकिन कैसे लेकिन आपको यह फर्मुला ध्यान रहेगा तभी यह बना सकते हैं कि अगर मैनस रहता है तो इहा स्यम क्थैनन इन क कॉस्ट लोग «पड IoT लह को अध्यार अक्रण कि श्मिक आपको ध्यांतबा अथी इसके बाद देखिए क्यूसन्स निंबर 161, क्यूसन्स निंबर 161, ये क्यूसन्स भी आपका पुछा गया है, 9 मार्च 2018 को पुछा गया था, सारे क्यूसन्स, एससे सीजिल टियर टू मेंस का है, तो देखिए इसका भी पहले वीडियो पौज किजिए और खुद बनाने की को क्यूसन्स किजिए, ये तो क्यूसन्स इजी है, इसमें आपको मैक्सिमम 10 सकेंड लगना चाहिए, लेकिन हमें समझाना है, तो बारिकी से एक कश्टेप बताते हैं, यहाँ पर ध्यान से लिखिए, ये कौट 90 माइनस X, ये क्या हो जाएगा, तो 10 X, 10 क्लास में ये पढ़े हो ये, इसके बाद, साइन 490 माइनस X, तो साइन 90 माइनस X क्या होता है, कॉस X, यहाँ पर लिखेंगे कॉस, लेकिन 4 पावर है, तो 4 और X, पलस, यहाँ देखिए, कॉट पाई, एक्स वस्टी दिगर को आप पाई भी बोल सकते हैं, यानि कि कॉट एक्स वस्टी माइनस X, या कॉट पाई माइनस X, तो पाई कहां पर होता है, इस परकार से आपका पाई होता है, और पाई माइनस बोल रहा है, कहने का मतलब यह आपका सकेंड क्वाइन्ट में रह जागा, तो सकेंड क्वाइन्ट में कॉट निगेटिव होता है, सकेंड क्वाइन्ट में कॉट नि तो sin theta आर उसका उल्टा कॉसेट theta और वाकि सभी negative होता है तो why theta negative होता है second quadrant में एक्सवस्टी माइनस यह क्या है एक्सवस्टी माइनस थीटा आपका second quadrant है तो यह minus में होता है तो minus लिखेँए और एक्सवस्चे के कारण change नहीं होता है क्योंकि 90 के साथ 20 के साथ आपका समसंख्या गुना रहता है यानि कि इभेन नमबर गुना रहता है नाव्यक के साथ तो आपका चेंज नहीं होता है sin sin way cost cost में 10 टین में इस प्रकार से रहता है तो cont में ही रहा जाएगा और x है तो x इस प्रकार से यह आपको ध्यान रखना है इसके बाद देखे sin 4 x or c minus × तो आप तो इसमें sin और ठीता positive होता है sin change नहीं होगा तो इस ही प्रकार से रहा जाएगा यानिकि sin 4 x इसमें तो कोई लोट नहीं होने चाहिए क्योंकि sin 1 x ही होगा लेकिन 4 पावर है तो 4 होगा 180 के कारण चेंज नहीं होगा यहां हम बता चुके हैं अब देखिए next step क्या करना है plus minus तो यहां पर हम minus लिख देते हैं next step यहां पर लिख देते हैं और sin 4 x को वैसे ही रहने देंगे अब यहां पर ध्यान से देखिए यह एक कॉस x यानिकि कॉस x कॉस x कैंसल हो जाएगा यहां पर कॉस q x बज़ेगा यानिकि sin x इंटू कॉस q x इस परकार से क्योंकि यहां 4 कॉस x कॉस x इस परकार से है तो एक कैंसल होगा तो तीन बारे हैं बज़ेगा कॉस x माइनस उसे परकार से sin पर पावर चार है तो एक कैंसल हो जाएगा तो यहां sin q x बज़ेगा ना अब देखिए इसके बार दोनों में आपका sin x कॉस x कॉस x कॉमन है यहां भी sin x तो यहां भी sin x है यहां कॉस x इसमें है इसमें भी कॉस x है यहां कि कहने का मतला sin x into cos x कॉमन है तो यहां पर sin x कॉस x कॉमन लिए तो sin x तो कॉमन हो गया cos x भी कॉमन ले रहा है यानि कि cos q x है तो एक cos x कॉमन हो गया तो क्या बज़ेगा? cos square x बज़ेगा और minus यहां सेUNHGS तो common हो गई है S-Q-X है तो define X common हो गई है तो sine square X भगा है अब देखिए यह अपने मन से यहां पर हां अगर जो इस परकार सदिख दे एक बटा दो गुना दो फॉर्मुला सैक करना है क्योंकि इसा लिख है कि 2 sin theta या 2 sin x cos x क्या होता है यह होता है आपका sin 2x होता है 2 sin x cos x sin 2x होता है आप यह भी पता होना चाहिए cos 2x वरवर क्या होता है तो cos square x minus sin square x होता है यह तो हर एक यह लिए एक वाटा दो से हमने गुना किया अब यहां पर ऐसे ही लिखना है यहां पर आप कुछ नहीं करना है यह स्कॉर x minus sin square x का भालू क्या लिखेंगे cos 2x अब इसके बाद next step कि इतना का भालू क्या हो जागा जो यहां पर लिखें है 2 sin x cos x sin 2x यह लिखें कि कितना हो गय पर लिखेंगे यहां x है तो यहां पर क्या है 2 x है उसी प्रकार से हम आप लिखें 2 sin 2x into cos 2x कितना हो जाएगा sin 4x हो जाएगा क्योंकि इधार जो आइकल रहता है इसका यह double होटा है यालिकि 2x तो नहीं 4x होगा यहां x था वहां 2x था उसी परकार से sin 2x into cos 2x क्या होगा तो यहां पर सबसे पहले तो 2 होना चाहिए लेकिन करने के लिए अपने वहां से 2 से भुना करेंगे और 2 से भाग देगे एक वटा दो तो पहले से था फिर एक वटा दो से गुना कर रहे हैं और दो से इस परकार से तो यह दोनों पैसिन हो जाएगा तो एक वटा दो ही रहेगा यहीं कि 2 sin 2x into cos 2x अब यतना का फॉर्मूला तो कि साइन 4x बटा 4 तो यह कौन सो ओप्शन से जेख सकते हैं यह ओप्शन नंबर भी दिया गया है बहुत ही इजी क्यूशन था लेकिन इसमें concept यह रखा है कि 2 sin x into cos x sin 2x होता है उसे परकार से यहां पर x करेंगे तो इधर 4x हो जाएगा अगर यहां पर 4x करेंगे तो यहा होता है यहां पर जो भी रहता है इसका मधर रहता हर जेनरस थोप्दा होगा तिंस हों इसके बाद 163 के बाद 172 कि से क्यूशन्स नमर देखिए 1612 यह भी आपका पुछा गया है ससे सीजियल टियर टू 9 मार्थ 2018 को तो यह भी क्यूशन्स आपका उसी दिन का पुछा गया है जो पिछला क्यूशन्स था तो यहां पर इसका बेश्क सलूसन दे रहा है देखिए सबसे पहले वीडियो पहुच करके खुद बनाने की कोसिस कीजिए बहुत ही इंपॉर्टेट क्यूशन्स है इसमें सारे क्यूशन्स आपका इससे सीजियल टियर टू मेंस वाला ही चल रहा है तो कोई भी क्यूशन्स को आप इस तरह से आसानी में नहीं लीजिए व कोस क्योशन्स हवे चाहिए और दिया है किसथ स्क नहीं टेया है और यहां पर साद स्क करेंगो डेक्स कमा नढ़ apologyollा चाहिए तो हम नहीं स्क करना हो तो कॉशन्स कितना हो थो देखिए हमापर बता रहे हैं कि स्क लगा है एक वाड़ा किटना है अगर जो नहीं पता है तो यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यूज कर रहे हैं यहां यंकर यहां 5 नहीं पर यहां पराखाएं तो इसना से हैं प्राहल्णे संन उल्डएर हां संसेle серд sus यूज जा हंए अब स्पूरी पर यहां पर जाइए यहां करना है यूज देखे, sin by आपको कितना दिया है, sin by दिया है, 2 बटा 3, तो sin square by कितना हो जाएगा, sin square by हो जाएगा दूदूनी, 4 बटा 3 दिया 9, उसी प्रकार से यहां पर से हम निकाल सकते हैं, cos square by, तो हो जाएगा 1 minus 4 बटा 9, यानिकि 5 बटा 9 हो जाएगा, इस प्रकार से, 9 minus 4 तो 5 बटा 9 और हमें चाहिए cos 4 by, तो cos 4 by यहां पर निकाल देते हैं, यह कितना हो जाएगा, 5 बटा 9 का square, यानिकि 25 बटा 81, तो अब यहां पर से value रखना है, देखे, 6 into, क्या लिखा गया है, cos square x, तो cos square x कितना निकाल देते हैं, 3 बटा 4, तो यहां पर निखते हैं, 3 y, 4, minus 4 into, क्या ल cos square y, तो cos square y कितना निकालें, 5 बटा 9, इसके बाद देखिए, यह आपका, कितना हो गया, minus 27, cos 4 by, यह 25 upon कितना है, 81, इसे सिर्फ solve करना है, तो देखिए, solve कर देते हैं इसे, तो solve करना भी easy है, कैसे, यहां पर आप cancel मत कीजिए, cancel करने से ज्यादा difficult हो जाएगा, तो direct ऐसे कर सकते हैं, एक establish देते हैं, देखिए, यह चेती है, 18 बटा कितना है, 4, minus, यह कितना है आपका, 9, 4, 36 बटा, कितना है, 16, अब देखिए, यह आपका निचे में बटा है, 18 पचे, 90 बटा, 9, 90 बटा 9 है, minus, यह आपका कितना है, 27 गुना, 25 बटा, 81, तो इसे छोटा बनाने के ल सकते हैं, मतलब, कितना हो गया, 10, minus, यह 25 बटा, 3, 10, minus, 25 बटा, 3, अब देखिए, यहां पर ऊपर वाले को हम ऐसे कर लेते हैं, हर को समान कर देते हैं, तो यहां 4 से गुना कर देते हैं, यहनि कि 12, 26 बटा आएंगे, तो 36 होगा, यहनि कि 36 बटा, उपर में कितना हो गया, 16 और निचे में, 10 यह 30 में से 25 घटाएंगे, तो कितना हो जाएगा, पांच, यहनि कि 5 बटा, 3, अब इससे सिर्फ सोल्व करना है, तो एक स्टिप हम इधर, यह कॉस्ट स्कूर बाई को इधर लिख देते हैं, जो भी था, कॉस्ट फूर बाई था, तो इधर लिख देते हैं चार चोंके सुल्व, और नो चोंके 36, तो नो तिया 27 बटा, चार पचे 20, तो 27 बटा 20 कोई options है, 27 बटा 20 options नवर फश्ट है, तो इस प्रकार से इस प्रकार से इस प्रकार से कैंसर आपने जीवे में दे दिया, बहुत बाई कैंसल करने पर आप ज़्यादा difficulty हो जाएगी, त कमेंट्स बक्स में कमेंट्स जरूर करें, लाइक करें या आपका